साम की सवारी करने वाले मेंड़ की कहानी सालों पहले वरुन पर्वत के पास एक राच्य बसा हुआ था उस राच्य में एक बड़ा सा साम मंद विश्पी रहता था बुड़ा होने की वजे से वे असानी से अपना शिकार डूंड नहीं पाता था एक दिन उसने तरकीब सोची वो तुरंद मेंड़कों से बरे हुए एक तलाब के पास पहुँच गया वहाँ वे दुकी सा होकर एक पत्तर के उपर बैट गया तबी पास की पत्तर पर बैटे एक मेंड़क ने उसे देखा उस मेंड़क ने तूरी देर बाद सांप से पूछा चाचा क्या बात है आज आप खाने की तलाश नहीं कर रहे हैं आपने लिए बोजन नहीं जुटाएंगे इतना सुनते ही सांप ने रोनी सी सूरत बनाकर मेंड़क को कहनी सुनाए सांप ने कहा मैं आज बोजन की तलाश में किसी मेंड़क के पीछे पीछे जा रहा था अचानक से मैंडक ब्रामनों के जुंड में चाकर चिप गया मैंडक को बोजन बनाने के चक्कर में मैंने गल्दी से एक ब्रामन की पेटी को काट दिया जिससे उसकी मौत हो गई इससे नराज होकर ब्रामन ने मुझे श्राब दे दिया उन्होंने मुझे श्राब देते हुए कहा कि तुझे अपना पेट बनने के लिए मैंडकों की सभारी बनना पड़ेगा इसी वज़े से मैं इस तलाब के पास आया हूँ ये बात सुनते ही वे मैंडक तुरन तलाब के अंदर गया और अपने राज़ों को सारी बाते बताई राजा कानी सुनकर हैरान हुआ पहले तो उसे बिलकुल भी यकीन नहीं हुआ लेकिन कुछ देर सोच विचार करने के बाद मैंडकों का राजा चल पाक तलाब से बाहर निकल कर एक तम खूते हुए साम के फन पर जाकर बैट दया राजा को ऐसा करते हुए देखकर अन्य मैंडकों ने भी ऐसा ही किया साम समझ गया था कि मैंडक अभी मेरी परिक्षा ले रहे हैं साम भी बिना विचलित हुए अराम से सब को अपने फन पर खूतने दे रहा था और उन्हें गुमा रहा था इसके बाद मैंडकों के राजा ने कहा जितना मज़ा मुझे साम की सवारी करके आया उतना मुझे आज तक किसी की सवारी करके नहीं आया मैंडकों का बरोसा जीतने के बाद अब दीरे दीरे साम रोज मैंडकों की सवारी बनने लगा कुछ दिन बार चतुर सांप ने अपने चलने की गती तोरी दीमी कर दी ये देखकर मैंडको के राजा जलपाक ने पूचा हे सर तुमारी चाल इतनी दीमी क्यों है इसके जवाब में सांप ने कहा एक तो मैं बूरा हूँ और ब्रामन के श्राब के वज़े से बहुत दिनों से भूका भी हूँ इसी वज़े से मेरी कती कम हो गई है इतना सुनते ही राजा ने कहा तुम चोटे चोटे मैंडक को खा लो ये सुनकर मन ही मन सांप बहुत प्रसन हुआ उसने कहा राजजन मुझे ब्रामन का श्राब है मैं मैंडक कहा नहीं सकता हूँ लेकिन अगर आप कहते हैं तो मैं खा लेता हूँ ऐसा करते करते वे रोज चोटे-चोटे मैंडक खाने लगा और वे तंदुरुस्त हो गया अब सांप को रोज बिना किसी मैंडक के खाना मिल रहा था सांप काफी प्रसन था मैंडक सांप की चाल अब तक नहीं समझ पाए थे मैंडक के राजा को भी सांप की इस साचिश की बनक नहीं लगी होते होते एक दिन सांप ने मैंडक के राजा चलपाक को भी खा लिया और तलाप में रहने वाले सैरे मैंडकों के वंच का नाश कर दिया कहानी से सीख किसी भी शत्रू की बात का चल्दी से बरोसा नहीं करना चाहिए इससे पुद की और अपने लोगों की हानी होना मिश्चित है दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगे प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें तैंक ये पर वाच्ची